So, hey guys and welcome back to another video So guys, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले है कि आखिर जो हमारा वॉल्ट है वो एक लेजेंड कैसे है यानि कि हमारा जो वॉल्ट है उसको सब लोग लेजेंड कहते है जो वॉल्ट है उसको ही लाइक सारे ब्लेडर्स अगर हम ले ले बर्स के तो उसको ही लेजेंड माना जाता है तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ उस रीजेंड के बारे में कि जो वॉल्ट है उसको लेजेंड क्यों कहा जाता है तो चलो यार बिना खिस देरी के आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो यार जो पहला रीजन है जिस वज़े से जो वाल्ट है उसको लेजन्ड माना जाता है वे बेबलेड बस्ट के यूनिवर्स में वो ये हैं किया जो वाल्ट है वो सबसे best main protagonist है out of the all protagonist we have in Bayblade Burst सारे protagonist के बार में बात करूँ तो जो वाल्ट है वो सबसे best protagonist है like Iger, Dante, यह सब भी अच्छे हैं बट जो वाल्ट है उसको सबसे best माना जाता है क्योंकि वाल्ट के साथ जो लोग है वो ज्यादा connected हुए है अगर आप आईगर को ले लो उसके साथ लोग उतने connected नहीं थे जितने वाल्ट के साथ थे and वाल्ट जो है वो OG main character था बेवलिट बर्स्ट का so इस कारण जो वाल्ट है वो obviously legend माना जाता है because वो एक like सबसे best main character था in बेवलिट बर्स्ट तिल डेट and या जा मतलब जो वाल्ट है वो काफी मस था यार protagonist की तरह like मजा आता था उसको देखने में बाद में जो बाकी protagonist है उतना मजा नहीं है मुझे सही बताऊ तो वाल्ट के साथ यार बेवलिट बर्स्ट और evolution जो है वो काफी interesting था and like hype बनी रहती थी हार एक episode की जब वो main character था so यार जो second reason है जिस वज़े से जो वाल्ट है वो एक legend माना जाता है वो ये है कि यार उसने अपने world champion title को दो बार मतलब regen किया है देखो पहली बार जो वाल्ट है वो turbo में जो है height से like पहले तो वो आईगर सा रहा था दार काईगर से फिर जो डार काईगर है वो height जा रहा था so इस तरह जो world champion का title है वो head के पास चला गया था बाद में जो वाल्ट है उसने height को भी अरा दिया इस कारण जो वाल्ट है like वो फिर से world champion बना and आईगर like motivation वाल्ट से उस समय ले या मतलब लिया था इस कारण जो वाल्ट है वो पहली बार like height से वापस लिया था अपना title and second time आईगर से अपना title वापस ले लिया था quad drive में so यह काफी मस्त चीज़ है और इस वज़े से like इस कारण के वज़े से जो वाल्ट है वो एक legend माना जाता है so जो वाल्ट है obviously वो एक legend है and यह तो भाई major factors है जिसके वज़े से जो वाल्ट है वो लेज़ेंड है mainly वाल्ट को legend क्यों माना जाता है because यह जो वाल्ट है वो सबसे ज़्यादा best पढ़ाएगे निसे जैसे मैं आप बताया first point में and यह जो वाल्ट है वो काफी strong है like quad drive तक वो काफी ज़्यादा strong हो गया था सबसे strongest legendary blader है वो first number पर so इस कार्यान जो वाल्ट है वो एक legend माना जाता है बेबलेट fans के द्वारा so हाई आर आज के वोड़े के लिए अगर आपका ये वीडियो पहसंद आयो सबस्क्राइब करना मत भूलना so that's it for today guys see you next time